जेल में बंद मौलवी सर्जन बरकती का नामांकन पत्र खारिज कर दिया गया। बरकती ने शोपियां जिले के जैनपोरा विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ने के लिए अपना नामांकन पत्र दाखिल किया था। परिवार ने शोपियां में डीसी कार्यालय के बाहर प्रदर्शन किया। सर्जन बरकाती की बेटी ने अपने पिता की ओर से नामांकन दाखिल किया था। सर्जन की बेटी सुगरा बरकती ने कहा कि हो सकता है कि उनके पिता ने अतीत में गलतियां की हो, पर अब अगर वो लोकतंत्र में प्रवेश करना चाहते हैं तो उनका नामांकन पत्र क्यों खारिज किया गया। उन्होंने सरकार से अपील की कि उनके पिता को एक मौका दिया जाए। विधानसभा चुनावी माहौल के बीच आए दिन जगह जगह संदिग्ध गतिविधियां देखी जा रही हैं। इस तरह की गतिविधियों में संवेदनशील जिला की अंतर्राष्ट्रीय सीमा के साथ लगे पड़ोसी पठानकोट की सीमांत क्षेत्र बमियाल में भी संदिग्ध गतिविधियां लगातार दिख रही हैं, जिसके चलते कठुआ में तलाशी अभियान चलाया जा रहा है। भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव तरुण चुग ने केंद्र शासित प्रदेश के लोगों को एनसी कांग्रेस गठबंधन के दुर्भावनापूर्ण इरादों के प्रति आगाह किया। पार्टी कार्यकर्ताओं की एक बैठक को संबोधित करते हुए चुग ने कहा कि नया गठबंधन Jammu Kashmir में आतंकवाद को वापस लाएगा। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार के विजन ने Jammu Kashmir के युवाओं को एक नई उम्मीद दी है। Jammu Kashmir में आतंकवाद और अलगाववाद को बढ़ावा देने के लिए नेशनल कॉन्फ्रेंस, पीडीपी और कांग्रेस पर निशाना साधते हुए केंद्रीय मंत्री और भाजपा के Jammu Kashmir चुनावी प्रभारी जी किशन रेड्डी ने कहा कि आगामी चुनाव में केंद्र शासित प्रदेश के लोगों के पास दो विकल्प हैं, आतंकवाद, अलगाववाद या विकास, शांति। उन्होंने जम्मू में एक पत्रकार वार्ता को संबोधित करते हुए कहा, हमारी राजनीति हमेशा स्पष्ट रही है। जब से भाजपा बनी है हमने अनुच्छेद 370 को हटाने का वादा किया था और इस वादे को पूरा भी किया। नेशनल कॉन्फ्रेंस के उपाध्यक्ष उमर अब्दुल्ला पर कटाक्ष करते हुए पीडीपी की अध्यक्षा महबूबा मुफ्ती ने कहा कि Jammu Kashmir में हलाल और हराम चुनाव का दौर एनसी पार्टी ने शुरू किया। पत्रकारों से बातचीत में महबूबा ने कहा कि उन्हें यह जानकर आश्चर्य हुआ कि एनसी Jammu Kashmir को अपना साम्राज्य मानती है। आगामी Jammu Kashmir विधानसभा चुनाव पर नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता उमर अब्दुल्ला ने कहा, हम ये लड़ाई Jammu Kashmir रियासत के साथ मिलकर लड़ रहे हैं और इसलिए हमने पिछले दिनों कांग्रेस के साथ गठबंधन किया। हालांकि ये गठबंधन हमारे लिए आसान नहीं था। उन्होंने कहा कि हमने बहुत मुश्किल समय देखा है जब बिना किसी वजह नौजवानों को सताया गया, तंग किया गया। ये कहा कि अपने अपने हल्फनामे में वादा किया है कि अगर हमारी हुकूमत आई तो हम Jammu Kashmir में पीएसए का कानून हटा देंगे। Jammu Kashmir विधानसभा चुनाव के बीच भाजपा में विरोध देखने को मिल रहा है। टिकट वितरण को लेकर Jammu Kashmir में भाजपा के भीतर एक और विद्रोह उस दौरान देखने को मिला जब पार्टी के वरिष्ठ नेता चंद्रमोहन शर्मा ने पार्टी से इस्तीफा देने की घोषणा की और निर्दलीय चुनाव लड़ने की धमकी दी। भाजपा के वरिष्ठ नेता एडवोकेट चंद्रमोहन शर्मा ने इस बात की जानकारी एक पत्रकार वार्ता कर दी। हमजा मखदूम साहिब का सालाना उर्स कश्मीर घाटी के अलग अलग जिलों में धूमधाम से मनाया गया। इस मौके पर काफी संख्या में अकीदतमंद मखदूम साहिब पहुंचे और माथा टेक कर अमन शांति की दुआ मांगी।
Indian Council for Cultural Relations Jammu द्वारा Lagaan Society for Art and Culture के साथ मिलकर डोगरी संगीत संध्या का आयोजन अभिनव थिएटर में किया गया। काफी संख्या में लोगों ने इसमें भाग लिया। इस दौरान कई गायकों ने डोगरी गीतों से समा बांधा और दर्शकों को मंत्र मुग्ध किया। मिस टीन टूरिज्म अर्थ 2024 का खिताब जीतकर Jammu Kashmir के साथ साथ देश का नाम रोशन करने वाली अर्शदीप कौर ने जम्मू में एक पत्रकार वार्ता का आयोजन किया। इस मौके पर अर्शदीप ने अपने सफर के बारे में जानकारी दी और इस सफर में योगदान देने वाले सभी लोगों का शुक्रिया अदा किया।